हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे चैनल Daynight Classes पे। तो जीडी की परीक्षा के लिए हम जीके और क्वेश्चन बताएंगे आपको। जीके के सामान्य ज्ञान एवं सामान्य जागरूकता के 2021 में जो कुछ प्रश्न पत्र पूछा गया था उसी के कुछ क्वेश्चन बताएंगे। पिछली परीक्षाओं के आधार पर यह पता चलता है किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं SSC GD में, ठीक है। तो इसी का हम प्रैक्टिस सेट आपको कराएंगे। और हाँ, हमारी जो सीरीज चल रही है करंट अफेयर की, इसको मिस मत कीजिए स्टूडेंट्स। करंट अफेयर की सीरीज में से क्वेश्चन आपको जरूर मिलेंगे। अंकुर सर आपको पढ़ा रहे हैं और हमारी जो करंट अफेयर चल रही है उसको जरूर देखिए। उससे प्रश्न जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें प्रश्न है वो पढ़ाए जा रहे हैं। करंट के भी क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। फिलहाल इसमें हम देखें, हम लोग देखेंगे वो प्रश्न जो पूछे गए थे भर्ती परीक्षाओं में, ठीक। इसी आधार पर तैयारी करिए अपना। देखिए, एक प्रश्न ये आया था आपका कि कौन सा क्षेत्र, स्थान क्षेत्र भारतीय घुड़खर का प्राकृतिक आवास है। भारतीय घुड़खर का प्राकृतिक आवास पूछा गया था, जिसे आप घुड़खर का मतलब जंगली गधे के लिए कौन सा प्राकृतिक आवास इसमें से है, ठीक, ये बताना था। तो इसमें क्या होगा उत्तर? इसके में होगा आपका ए, ए। कौन सा स्थान कहाँ है, कौन सा प्रसिद्ध जगह कहाँ है, चार मीनार जैसे कहाँ है, या, या भारतीय इसमें आया है कि ग-, जंगली गधों का प्राकृतिक निवास कहाँ, इस तरह से आपको मालूम होना चाहिए चीज़ें, कौन ये पूछे जाएगा इस तरह से प्रश्न। अब इसके बारे में देख लीजिए, हो सकता है ये क्वेश्चन पूछने कि अब देखिए जो आपका गुजरात में स्थित लघु कच्छ है, लघु कच्छ रण, इसके बारे में थोड़ा सुन लीजिए। गुजरात में जो स्थित है लघु कच्छ रण भारतीय जंगली गधे के लिए एक प्राकृतिक आवास है। ये कहाँ है? गुजरात में। वन्य पशु जीव सुरक्षा अधिनियम 1972 के तहत इसको पहली सूची में रखा गया है। तो अगला देखेंगे स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, एक योजना भी पूछ ली गई थी। स्वर्ण जयंती ग्राम रोजगार योजना कब से शुरू की, की गई थी? तो इसको शुरू किया गया था 1 अप्रैल कब से? 1919 से, 1999 से, उन्नीस सौ निन्यानवे, सॉरी उन्नीस सौ निन्यानवे से। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना 1999। सालार जंग संग्रहालय कहाँ है? एक स्थान पूछ लिया जाता है तो सालार, अच्छा मान लीजिए पूछ लिया जाता है स्टूडेंट, पिछले क्वेश्चन पे आएंगे कि स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज स्वरोजगार योजना का उद्देश्य क्या है? तो उसका ये मुख्य उद्देश्य है कि बैंक से ऋण और सरकारी अनुदान के माध्यम से परिसंपत्तियां उपलब्ध कराकर ग्रामीण परिवारों को गरीब रेखा से ऊपर लाना, ठीक, ये चीज़ है। सालार जंग संग्रहालय कहाँ स्थित है? ये है सालार जंग बताना है, इसमें है हैदराबाद में, ठीक, ये आपका हैदराबाद में है।
अगला देखेंगे क्या है, किस साहित्य के लिए 2020 के नोबेल पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया था? करंट का क्वेश्चन पूछा गया था, करंट अफेयर का 2020 का नोबेल पुरस्कार किसको मिला था? तो ये मिला था आपको डी हो जाएगा, लुइस ल्यूक को। संयुक्त राज्य अमेरिका की जो कवित्री हैं लुइस ल्यूक, उनको 2020 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और 2010 के बाद साहित्य के क्षेत्र में पुरस्कार पाने वाली ये चौथी महिला भी थी। ठीक, इस तरह से करंट अफेयर की सीरीज स्टूडेंट्स मत मिस कीजिएगा। करंट से क्वेश्चन आपको SSC GD में मिलेंगे और वो जरूर देखिए, उससे इंपॉर्टेंट है। चाणक्य के शासनकाल में प्रधान कौन अमात्य थे? आपके चंद्रगुप्त मौर्य के शासन बहुत फेमस है, मालूम है आपको होगा, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु और उनको यहाँ तक लाने वाले, उनकी ये विशाल साम्राज्य की मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी जिसकी सहायता से, तो वो चाणक्य थे, चाणक्य विष्णुगुप्त अर्थशास्त्र की रचना की थी उन्होंने। अगला है, निम्नलिखित कौन सा खिलाड़ी भारतीय पेशेवर टेनिस खिलाड़ी है? भारतीय पेशेवर टेनिस खिलाड़ी पूछा गया है, आपको बताना है। थर्टी वन तो हो गया रोहन बोपन्ना जो हैं भारतीय पेशेवर टेनिस खिलाड़ी हैं। तो चार मार्च उन्नीस सौ अस्सी को कर्नाटक राज्य के हैं ये, की राजधानी बेंगलुरु में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, अच्छा इनको कई पुरस्कार मिल चुके हैं रोहन रोहन बोपन्ना को, जिसमें एकलव्य हैं, अर्जुन पुरस्कार हैं, इनको सम्मान मिला है इनको। छात्रों एक प्रश्न आपका संविधान संशोधन से आएगा, हम कह रहे हैं चौवालीसवां, बयालीसवां, छियालीसवां, अड़तालीसवां, इस तरह से छप्पनवा, ये जो प्रमुख हैं सवा संविधान संशोधन, चौवालीसवां, चौबीसवां, बयालीसवां, ये सब आप एक बार नज़र में देख लीजिएगा, मेन मेन जो है, इसमें से क्वेश्चन जरूर मिलेगा आपको। ठीक है, अच्छा इसमें से कौन सा पूछा गया था आपका? देखिए बत्तीसवां क्वेश्चन है आपका, क्या है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत संवैधानिक संशोधन विधेयक के लिए राष्ट्रपति के अपनी सम, राष्ट्रपति को अपनी सहमति देना अनिवार्य होता है? किस संवैधानिक संशोधन के तहत राष्ट्रपति की सहमति किसके लिए आवश्यक है? तो ये हो जाएगा आपका बत्तीसवें का हो जाएगा सी, नोट कर लीजिएगा, चौबीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के तहत संविधान संशोधक पर राष्ट्रपति को मानने के लिए बाध्य कर दिया गया। इसमें राष्ट्रपति की को अपनी सहमति देना जरूरी है, उन, उनको ऑप्शनल नहीं है कि वो दें चाहे ना दें। हम्म? संविधान संशोधन जो अधिनियम है उस पर राष्ट्रपति जी की सहमति बाध्यकारी है, आप ऐसे कहें, ऐसे समझें। इसके अलावा सवा, बयालीसवां, अड़तालीसवां ये देख लीजिएगा स्टूडेंट्स। हम्म, तैंतीसवां क्वेश्चन देखेंगे क्या है, बाल न्याय, बच्चों की देखभाल और संरक्षण विधेयक 2014 किस बात की अनुमति देता है? 2014 किस बात की अनुमति देता है जो अधिनियम है बाल न्याय का? तैंतीसवां प्रश्न।
तो इसमें आपका ऑप्शन होगा बी। क्या होगा? 16 से 18 वर्ष की आयु वाले किशोरों को जघन्य अपराध के लिए वयस्कों की सजा की तरह दी जानी चाहिए। हम्म, ये इस तरह से है। 2014 इस बात की अनुमति दे रहा है कि यदि कोई किशोर है और उसने कोई हीनियस क्राइम, जघन्य अपराध किया है, तो उसको सजा वही मिलेगी जो एडल्ट को मिलती है। चलिए चौंतीसवां देखेंगे। धन जुटाने और भारतीय कंपनियों को उधार देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं द्वारा डैश बांड भारत के, के बाहर वैश्विक पूंजी बाजारों में निर्मित किए जा, जाते हैं। तो इसमें बताना है आपको कौन से बॉन्ड निर्मित किए जाते हैं, तो उन बॉन्ड का नाम पूछा गया है। तो इसमें आपका बी ऑप्शन जो है मसाला बॉन्ड। मसाला बॉन्ड भारत के बाहर ये जारी किए जाते हैं, लेकिन स्थानीय मुद्रा के बजाय इनको भारतीय मुद्रा में निर्दिष्ट किया जाता है। अच्छा, इसमें यह है कि मसाला बॉन्ड में निवेशकों को जोखिम उठाना पड़ता है। आजी लामू लोकनृत्य पूछा गया है। आजी लामू लोकनृत्य प्रमुख प्रमुख तैयार कर लीजिए। और एक छात्रों ये चीज़ है कि जो पूर्वोत्तर के जो सात राज्य हैं उनके विशेष रूप से आप लोक नृत्य देख लीजिए। हमारा अनुभव ये एक क्वेश्चन जरूर आता है पूर्वोत्तर के लोक नृत्यों से। अगला देखेंगे छत्तीसवां नंबर का है आपका कि किस किन देशों ने नवंबर 2020 में Atal innovation mission serious innovation 3.0 की शुरुआत की। पूछा गया था करंट का एक क्वेश्चन, तो आपका हो जाएगा भारत और रूस में। ठीक, अगला है आपका आपका कि 2020 में अर्जुन पुरस्कार सम्मानित चिराग जो शेट्टी हैं, इनका संबंध किस खेल से है? चिराग शेट्टी का संबंध किस खेल से है? देखिए चिराग शेट्टी का संबंध आपको बताना है किस खेल से था। इनको संबंध है बैडमिंटन से, सी ऑप्शन। ठीक, किस जनजाति का संबंध नीलगिरी पर्वतों से है? नीलगिरी पर्वतों से किस जनजाति का संबंध है पूछा गया था प्रश्न। तो नीलगिरी पर्वतों से संबंध है आपका टोडा। टोडा जनजाति जो है ऑप्शन नंबर जो आपके सी में है। टोडा जनजाति का संबंध नीलगिरी की पहाड़ियों की एक पशुपालक ये जो जो जनजाति है टोडा जनजाति, इससे संबंधित है। तो टोडा जनजाति दक्षिण भारत में नीलगिरी पहाड़ियों की एक पशुपालक जनजाति है, ऐसे समझें। अच्छा, इसमें बहुपति विवाह सामान्य है। हाँ, अगर मान लीजिए प्रश्न पूछते हैं कि नीलगिरी की पहाड़ियों में, जो नीलगिरी पर्वतों में जो बसी टोडा जनजाति है उसमें कौन से विवाह होते हैं सामान्यतः, तो आप लिखेंगे बहुपति विवाह, ये वहाँ है। अगला देखेंगे, भारत म्यांमार सीमा पर निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी भारत के पूर्वी पहाड़ी इलाकों की मिजो हिल्स और मणिपुर हिल्स को जोड़ती है? मिजो हिल्स और मणिपुर हिल्स को कौन जोड़ती है? तो यह हो जाएगा चीन।
बी ऑप्शन हो जाएगा। जो भारत म्यांमार सीमा पर स्थित जो चिन पहाड़ी है, भारत के पूर्वी पहाड़ी इलाकों को मिजो हिल्स और मणिपुर हिल्स को जोड़ती है। अगला है फोर्टी नंबर का डैश अठारह सौ चौंसठ और उन्नीस सौ उनतालीस के बीच ब्रिटिश भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी रही थी, पूछा गया था। चौंसठ अठारह सौ चौंसठ में और अठारह सौ उनतालीस के बीच कौन सी गर्मी में कौन सी राजधानी हो जाती थी? तो यह आपका शिमला, शिमला हो जाती थी। तो इसमें आप ऐसे आ सकता है क्वेश्चन, अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में सर जॉन्स लॉरेंस ने आधिकारिक रूप से शिमला को ब्रिटिश भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया था। और कब से कब तक रही थी? अठारह सौ चौंसठ से अठारह सौ उन्नीस सौ उनतालीस तक रही थी। अगला है फोर्टी वन, किसी देश की औसत आय की गणना कैसे की जाती है? औसत आय के बारे में पूछा गया है, कैसे आप औसत आय निकालेंगे, औसत आय की गणना कैसे करेंगे? तो आप इसका ऑप्शन आप ए है। क्या है? किसी देश की जो औसत आय की गणना करेंगे, जैसे कुल आय है, कुल आय रहेगा, औसत आय कैसे निकलती? कुल आय उस किसी देश की, हम्म, और बटे क्या होगा? कुल जनगणना, जनसंख्या मतलब, हम्म, कुल लोगों की संख्या, कुल आय बटे कुल जनसंख्या को हम कहेंगे औसत आय। ऐसे तो औसत निकालते हैं, कुल लोगों की कुल कितनी आय, जितनी आय हो पूरे देशवासियों की, और वहाँ की कुल कितनी जनसंख्या हो। अगला हम देखेंगे जेट इंजन किस सिद्धांत पर काम करता है, ये पूछा गया था। जेट इंजन किस सिद्धांत पर काम करता है, साइंस का प्रश्न पूछा गया था। तो यह आपका बी हो जाएगा, रेखीय संवेग का संरक्षण, रेखीय संवेग का संरक्षण। हर फील्ड से प्रश्न पूछेंगे जाएंगे आपके सामान्य ज्ञान में, सामान्य जागरूकता में। हम्म, तो आपका अगला देखेंगे फोर्टी थ्री नंबर क्या है, नवंबर 2020 में। देखिए पिछली बार की भर्ती 2021 की परीक्षा में आपके चार पाँच पाँच प्रश्न ऐसे थे जो करंट अफेयर से पूछे गए थे। करंट अफेयर की सीरीज स्टूडेंट्स चल रही है, आप करंट अफेयर जो है उसको जरूर देखिए, क्वेश्चन आपको पक्का मिलेंगे। नवंबर 2020 में भारत, जापान और अमेरिका के बीच आयोजित त्रिपक्षीय सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? सैन्य अभ्यास का नाम बताना था, तो ये आपका नाम मालाबार, क्या नाम? डी मालाबार। अगला है चौवालीस नंबर का डैश उद्यम ऐसा व्यावसायिक उद्यम होता है जिसमें मुख्यतः व्यापार के माध्यम से और सामान को सस्ते में खरीदकर उसे उच्च कीमत पर बेचकर लाभ कमाया जाता है। तो इसको कौन सा उद्यम कहते हैं? इसको कहते हैं हम वाणिज्यिक उद्यम। वाणिज्यिक उद्यम होता है जैसे सामान्यतः लोग व्यापार जिसे कहते हैं वो है, कम दाम पे बेचना, सस्ते में खरीदना, उसे उच्च कीमत पर बेचना।
चलिए स्टूडेंट, एक प्रश्न और देख पूछा गया था आपका, बहुत क्वेश्चन आए हुए हैं, पाँच से ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए थे 2021 की परीक्षा में, थर्ड शिफ्ट थी उसमें उसके है एक प्रश्न। तो करंट अफेयर जरूर देखिए। फिर से हम कह रहे हैं, महान फुटबॉलर डिएगो माराडोना जिनकी मृत्यु नवंबर 2020 में हुई थी, के नेतृत्व में उनके देश अर्जेंटीना ने फीफा वर्ल्ड खिताब जीता था। तो माराडोना जिनकी मृत्यु हुई थी उन अर्जेंटीना के थे, किस वर्ष खिताब जीता था फुटबॉल का, ये बत, ये पूछा गया था। तो ये है आपका डी, उन्नीस सौ छियासी में माराडोना के नेतृत्व में फीफा विश्व कप खिताब ये जीता गया था और उनकी दिल का दौरा पड़ने से 2020 में मृत्यु हो गई थी। अच्छा, अगला है, निम्न कौन सा नियम यह कहता है कि दो वस्तुओं के बीच लगने वाला बल उसके द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती होता है? ये पूछिए किसकी परिभाषा है कि दो वस्तुओं के बीच लगने वाला बल उसके द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है। उनचास नंबर, तो यह है गुरुत्वाकर्षण का नियम है। ठीक, अगला है, भारत की जनसंग जनगणना 2011 के अनुसार डैश वर्ष और उससे अधिक आयु की कोई व्यक्ति किसी भाषा को समझ पढ़ सकता है वह साक्षर माना जाएगा। तो कितने वर्ष का कोई भी अगर, अगर व्यक्ति है जो भाषा को पढ़ और लिख सकता है, समझ सकता है, तो साक्षर माना जाएगा। ये एक प्रश्न था आपका, अच्छा प्रश्न था। तो इसका हो जाएगा सात वर्ष। सात वर्ष का से शुरू एज का कोई भी बच्चा है, बालक है, व्यक्ति है, अगर उसको पढ़ सकता है तो वो माना जाएगा कि वो साक्षर है। ठीक, तो चलिए स्टूडेंट्स, ये कुछ क्वेश्चन थे हमने आपको बताए, आपके SSC GD परीक्षा में पूछे गए थे। और करंट अफेयर की जो सीरीज़ है हम लास्ट में कह रहे हैं उसको ज़रूर देखिए, उससे आपकी SSC GD में क्वेश्चन मिलेंगे। और परीक्षा की तैयारी करिए और इस तरह से हमारे चैनल पर जुड़े रहिए, अपना भी पढ़ाई करिए और हम जो कुछ दे रहे हैं मटेरियल उसको भी देखिए ज़रूर। ठीक है, सबको शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है, और लाइक करिए, कमेंट ज़रूर करिए। फिर मिलेंगे, नमस्कार।